एक बहुत-बहुत स्पश्ट है दोस्तों कि जब हमारा देश बना एक दुखद एक इतिहास भी है जब बत्वारा विवाजन हुआ और खून खराबा भी हुआ मगर 1950 में जब हमने सम्रिधान अपनाया 26 चैनलरी 1950 तो एक जीज बिल्कुल क्लियर और साफ थी कि हमारी देश की बुनियाद, हमारी नागरिक्ता की बुनियाद, हमारे पुरे भारतिय होने की बुनियाद न कोई कोई जात, न कोई धर्म, न कोई लिंग, न पैसे पर आधारत होगी मगर समानता और बराबरी पर ये आधारत होगी और यह एक बहुत बड़ा एक बुन्यादी एक सोच भी थी और लोगों ने इसके लिए संगरश भी किया थी यह भावना जो थी राश्टिया अंदोलन से उबर के आई थी नैशनल मुव्मेंट से उबर के आई थी कि हर भारत के नागरिट यहां का नागरिट बन सकती है या बन सकता है कोई मजब या कोई जाथ या कोई पैसा या कोई link अतया नहीं कर सकता कि कौन भारत ही है या कौन नहीं है तो यह बिल्कुल एक साफ़ाद आज भी वैसे है जैसे 1950 में था अगर हम हमारी प्रसावना को देखते है प्रियांबल जो हमारे सि्विक्स में हमको पढ़ाया जाता है और वो पढ़ना भी आज के महल में बहुत ज़रूरी है क्युकि जब हमारे सम्विधान, मैं तो कहती हूँ कि 2014 के बाद एक ऐसी सरकार हमारे सम्विधान एक पदो पे बैठी है जो खुद सम्विधान में नहीं माली क्योंकि ये बारतिय जन्तापाटी की सरकार है नहीं ये तो राश्यस्वयम सेवक संग की सरकार है जो बुन्यारी स्थर्व पे एक तरफ से हमारे सम्विधान को नकारती है तो ये contradictions से हमको झेलना है और मुकाबला करना है समझना बहुत जरूरी है कि ये प्रस्तावना जो हमारी प्रियांबल है हमारे लोग, we the people of India, हम भारत के लोग, हमारे में पूरी शप्दी ये देश देता है और इसलिए हम election में किसी को चुलते हैं या नहीं चुलते हैं हाला कि election किस तरह होता है, पैसे का रोल क्या है, वो अलग बात है मगर बुन्यारी इस तरफ पे the sovereignty of India rests within its people मतलब हमारे लोगों के उपर ये देश बनता है, किसी और के कहने पे नहीं और हमारे संविधान में आर्टिकल 5 से लेके आर्टिकल 11 में अनुचे 5 से लेके अनुचे 11 में नागरिक्ता का सवाल, वहापे साफ नागरिक्ता के सवाल के बारे में सपश्टिकरन हैं यह हमें समझना जरूरी है तो एक बात हमारे संविधान कहता है कि जब संविधान बना उस वक्त जो भी यहाँ पे पैदा हुआ था या हुई थी पैदाईशी हक, नागरिक्ता का एक पैदाईशी हक 1950 में सब को दिया गया और यह पैदाईशी हक है, आज भी है, मगर कुछ उसमें कुछ बदल आए हैं जिसके बारे में हमें आपको बताऊंगी अनुचे 11, आर्टिकल 11 कहता है कि हमारे सांसर को एक अथॉरिटी दी गई है संविधान में कि वारमवार, टाइम पे टाइम, अगर आपको नागरिक्ता को लेकर कुछ बदल लानी हैं तो आप ला सकते हैं सांसर, पार्लमेंट, मतलब बातचीव करके, डिसकॉशन करके, खुलेपन से एक चर्चा करने के बाद आप कुछ अमेंडमेंस ला सकते हैं या कुछ कानून बना सकते हैं, तो अनुचे 11 हो लेकर हमारा नागरिक्ता का एक कानून 1955 में बना 1955 का Citizenship Act हमारा हमें अधिकार देता है यहां का नागरिक रहने का और उसके बारे में समझना ज़रूरी है 1955 के Act तीन-चार चीज हमें याद रखना बहुत ज़रूरी है यह कानून हमें यह अधिकार देता है कि 1987 तक अगर मेरी पैदाईश हो आजारी की तारीक और 87 की तारीक तो पैदाईश ही मेरा हक है नागरिक बनने का भारतिया नागरिक बनने का 87 के बाद अगर मेरी पैदाइश है जैसे बहुत सारी लोगों की है तो 87 के बाद अगर मेरी पैदाइश है तो कानूनी ये कानून कहता है कि जरूरी है कि माता या पिता ये दोनों में से एक यहां के पैदाइशी होने चाहिए 87 के पहले यह ज़रूरी है और वो पैदाईशी उनके पास दस्तावेज होने चाहिए एक और अमेंडमेंट आया 2004 में और वो अमेंडमेंड कहता है कि 2004 के बाद अगर मेरी पैदाईश होती है 2004 के बाद तो मेरे मा या बाप में से एक तो भारतिया नागरिक पैदाईशी सर पे होने ही चाहिए साथ-साथ दूसरे जो है मा या बाप वो अवईड प्रवासी नहीं होने चाहिए मतलब illegal migrant नहीं होने चाहिए तो ये बदल आया कानून में जो लाया गया सांसद में बहस करने के बाद अवईड प्रवासी कौन? illegal migrant किसको कहते हैं? जो जिसके पास पासपोर्ट नहीं हो या कोई valid document नहीं हो भारत के अंदर वो आएं तब उनके पास document नहीं होने के बावजूद वो आएं या वो आने के बाद उनका पासपोर्ट एकस्पायर हुआ या वीजा एकस्पायर हुआ या document एकस्पायर हुआ और वो रह गए तो उनको अवईड प्रवासी कानून के हिसाब से कहला है जाता है तो यह सपश्ट है यह हमें समझना जरूरी है कि नागरिता एक तरह से पैदाईशी है और इस तरह की है दूसरे भी दो तरीके हैं नागरी बनने के लिए भारत में वो नाच्रलाइजेशन और रेजिस्ट्रेश्ट नाच्रलाइजेशन का मतलब कि बारा साल अगर आप यह रह जाते हैं बड़े बड़े नाम ऐसे रह चुके हैं यहां पर एक हमारे ड्रॉध रह नाम के बहुत जाने माने एकॉनोमिस्ट है जो गरीबों के बीच में धार्थन में काम करते हैं वह बाहर के रहने वाले हैं मगर रह रहके उनको भारतिया की नागरिक्ता दी गई दूसरा भी एक तरीका है रेजिस्ट्रेशन मतलब आप अप्लाई करो और आपको 6 साल या 12 साल के बाद आपको मिल सकता है हमारी भारत ने कभी भी United Nations के Refugee Conventions के उपर कबूली सहाई नहीं की मगर दुनिया भर में कई देश हैं जिन्होंने Refugee Conventions के उपर जो भार के लोग आते हैं कोई भी वज़से अत्याचार की वज़से, घरीबी की वज़से उनके देशों में कुछ प्रॉब्लम की वज़से आते हैं तो United Nations जो है उन्होंने एक Refugee Conventions दो बार बनाया है मगर भारत ने कभी उसको उसके उपर सही या सलामती नहीं जाहिद की इसके बावजूर कई बार अंतर राश्य अग्रीमेंट के बार हमारे देश ने तिबेती लोगों को अफगानी लोगों को इरानी लोगों को सिटिजिजिनशिप वारमवार दिया है क्योंकि उनको लगा है कि वहाँ पे कुछ इस तरह के परस्तितियां थी वो देशों में इसकी वज़ज़ से उनको देना जरूरी है मगर वो एज और बेसिस पे दिया गया पॉलिसी की फॉलो करके नहीं दिया गया आसाम में कानून थोड़ा सा अलग है यह समझना बहुत जरूरी है जो मैंने आपको बताया वो बाकी भारत के लिए है आसाम में क्या होता है आसाम एक ऐसा राज्य है हमारे नौथीस्टन जो नौथी स्टेट्स हैं जहांपे अरुना चलें, नागालेंड हैं मेघालें हैं, मनीपूर हैं ऐसे साथ हमारे उत्तर पूर्व राज्य हैं जिसके बारे में आप और हम बहुत कम जानते हैं उसमें से आसाम एक है आसाम में एक अलग ही एतियास है विभाजन बत्वारी को लेकर बिटिश जमाने को लेकर वहां के एक भावनात्मिक एक पॉलिटिक्स को लेकर और वो भी थोड़ा सा समझना बहुत जरूरी है चूकि वो एक बॉर्डर राज्य रहा है जहां पर मतलब बाकी भी देश करीबी रहे हैं तो प्रवासी रेफ्यूजी आना जाना, काम करना बार-बार उता गाया सामने ब्रिटिश जमाने में जैसे ब्रिटिशों ने शीलंका में ने भी बात की बर्मा में भी ये बात की आसाम में वो इलाकों में जिसको हम कहते हैं अपर आसाम बराक्राईवी जहां पर टी-ेस्टेटस आपने सुना होगा चाय पत्ती उगाने के एस्टेट्स हैं, वहां पर उगाने के लिए उनको जब लेबर चाहिए था, तो बंगाली हिंदू और बंगाली मुस्लमान आदिवासी ट्राइप्स को उन्होंने जाके वहां पर बताया, यह भी वहां के नागरिक है, 200-200 साल से वहां पर रह रहे हैं, मगर स्थानिय लोगों के मन में बार बार यह सवाल कि यहां का कौन है, भारी कौन है, किसका अधिकार क्या है, जमीन पे किसका हक है, इसको लेकर हलचल असाम में मचलती गई, और 75 के दर्मियान, बंगलादेश बौर के बाद, वापस refugees आने लगे, जैसे आना ही था, दोनों समुधाय के आएं, हिंदू और मुसल्मान दोनों, तो 75 के बाद भाँ पे एक बहुत ही वाइलेंट मूवमेंट शुरू हुआ, जिसको All Assam Students Union ने उसकी अग्यवानी की, नित्युत्व में, और उनका यही था कि foreigner लोग यहां पे आके हमारे vote को छीन रहे हैं, हमारे local लोगो को All Assam से बाहर करना चाहिए, यह बहुत बड़ा एक sentiment था, आप लोगों ने शायद प्रफुल महनता का नाम सुना होगा, वो बाद में मुख्यमंत्री भी बने आसाम के, यह बहुत ही एक हिंसक एक movement बना था, वहां के लोगों के लिए एक बहुत बड़ी भावना भी थी, अधारत का सबसे पहला जनसहार नेली में हुआ, 18 फिबरी 83 में गरीब महनत कख्ष, बहुत ही गरीब मुसल्मान नेली जिले, नेली इलाके में रहने वाले, धाई हजार गरीब लोगों का कतर, छे घंते में किया, बहुत ही खतरनाक है किया था, यही भावना को लेकर थी, उनके मिट्टी वही पे थी, उनके परजानों वही पे थे, डादा, परदादा सब वही पे रहते थे, मगर वो भावना इतनी बढ़ गई कि उनको टार्गेट करके मारा थी, काफी ऐसे पहलू हुए, वाइलेंट इंसिदेंस हुए, और मार्च तेस पचासी को भारत सरकार, आसाम सरकार और आसू के बीच में एक आसाम अकॉर्ड साइन हुआ, एक समझोता, एक सुला बनाने की कोशिश, ताकि यह मूवमेंट रुके, ताकि यह हिंसा रुके, उस व वो सुला और आसाम अकॉर्ड साइन हुआ, आसाम अकॉर्ड में कुछ चार पाच बिंदू थे, कि हाँ, हम प्रशासन और सरकार एक पूरा एक रिजिस्टर बनाएगी, एक सूची बनाएगी, नैशनल रिजिस्टर और सिटिजन, एक तोर तरीके से बनाएगी, बाचीत कर के बनाएगी, और तब तरह होगा कि आसाम में रहने वाले, कौन आसामी जर्कों यहां के रहने वाले हैं, और जो कौन नागरिक नहीं हैं, तीन-चार बात थी वो आसाम अकॉर्ड में, वहाँ पे 87 या 50 की बात नहीं थी, मगर 66 की बात थी, 1971 की बात थी, बंगलदेश वो की बात थी, और बात ये थी, कि 1964 से पहले आने वाले, जो भी लोग आये थे, जिसके पास उनके दस्तवाज, दस्तावेज हैं कि वो आसाम में रहने वाले हैं, वो बिलकुल आसाम के नागरिक रहेंगे, क्योंकि उनका नाम 1967 के इलेक्टरिल में मिलेगा आपको, मगर 66 और 71 के बीच में जो अगर कोई आया है आसाम बाहर से, तो उनको 10, अगर वो वोटर लिस्ट में होगा भी, या होगी भी, तो 10 साल पर उनका वोटिंग राइट छीना जाएगा, और 10 साल के बाद उनको वापस वोटिंग राइट दिया जाएगा साथ साथ ये भी कहा गया, कि कभी न कभी सरकार ये काम शुरू करेगी, NRC अबदेशन काम, अभी NRC है क्या, ये National Register of Citizens, 51 में, 1951 में, सिर्फ आसाम में, एक सोश्यो एकनोमिक सर्वे के नाम से एक NRC हुआ, बाकी कोई राज्य में नहीं हुआ, बाकी सब सारे देश में Census हुआ, एकावन में, असाम में Census भी हुआ, और NRC भी हुआ, और NRC के अगर आज 51 के दस्तावेज अगर आप ढूंते जाएंगे, और हमने ढूंडे हैं, हमारे पूरे टीम ने ढूंडे हैं, तो उसमें 6 या 7 जिल्लों के दस्तावेज गायब है, क् सरकारी इतने दस्तावेज आपको कहां से मिलेंगे, क्या चलते चलते, 2003 में, 2004 में, 2005 में, देश की politics बदली, देश में सरकारे बदली, ये तो आप समझी जाएंगे, मैं क्या कहना चाह रही हूं, फाइनली, 2013 में, ये तै होता है, कि NRC का अपडेशन, मतलब उसको अपग्रेड करने का काम आसाम में शुरू होगा, किस आधार पर होगा, कौन सी तारीक cut-off date मानी जाएगी, कौन से documents हर इंसान को पेश करने पड़ेंगे, ये सब सवाल गहरे थे, तकलीफमन थे, क्यूंकि जिस देश में, जिस देश में आज भी आपकी voter registration सब प्रसिशद नहीं हुआ है, अब किस हाल में कह सकते हूं कि आपका NRC परावर होगा, फिर भी काम शुरू हुआ, और पूरे stakeholders, जिसमें आसू भी था, all minorities, students, minority के भी संगचन थे, बाकी लोग भी थे, उन्होंने साथ में मिलके तई किया, कि हाँ, हम चाहते हैं कि ये जो हमारे सड पर बार बार एक शक की नजर से देखने का काम कुछ ताकते कर रही है, वो एक बार के लिए खत्म हो जाए, इसलिए हम चाहते हैं कि एक free and fair NRC आसाम के लिए होना जाएगा, काम शुरू होता है, होते होते 3 करोड चालिस, 3 करोड पचीस या 30 लाख लोगों ने ये पूरे प्रोसेस से गुजरना पड़ा, जैसे मैंने कहा, पहले 1 करोड 20 लाख लोग बाहर थे, उसके बाद 44 लाख लोग बाहर थे, आज 19 लाख लोग बाहर है, आसाम का पुरा समाज इसे जिंजोरा गया, कितने 6-8 साल में परिवार और खांदान को क्या कर्चा कर्चा करना पड़ा, कितने तकलीफों से गुजरना पड़ा, आसाम ऐसा राज्य हैं दोस्तों, जहां पर 54 प्रस्थिशत लोग इंटर्नली माइगरेट करते हैं, आपने ब्रह्मपुत्र नदी को देखा है, मगर कोई भी नदी देश में ब्रह्मपुत्र नदी था मुकाबला ने करता है, ब्रह्मपुत्र एक समंदर और जब वहाँ पर बाढ़ आता है, तो गाओ गाओ बह जाते हैं, हर साल, और जब गाओ बेढ़ जाते हैं, तो दूसरी जगाओ बकते हैं मगए documents कहां होंगे, आपको दस्तावेज कहां मिलेंगे, आपको पुरावे कहां मिलेंगे ये बहुत सारी सवाले आसाम में उठे हैं और लोगों ने ये जहेलते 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 ये पूरे प्रोसेस का मुकाबला किया है, ये जो छोटी सी पुस्तिका बाहर है, शायद आप लोगों ने मैंसे कोई लोगों ने ली है, अंग्रेजी हिंदी दोनों में है, उसके पेज 14 और 15 पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट भी ह कि वहां के आसाम के लोगों ने, पूरे तंजीमों ने बैट के क्या-क्या तई किया था कि कौन से डॉक्यूमेंट फुरावे माने जाएंगे, नर्सी आसाम के लिए, ठीक है, मेरा कहने का मतलब यही है, कि कितना भी अच्छा प्रोसेस हो, कितना भी इंक्लूसिव प्रोसे जिस देश में माइगरेंट लेबन है, मतलब प्रवासी ऐसा है जो यहां वहां जाता है, जिस देश में सिर्फ सतर प्रतिशत लोग साक्षर्टा पाए हुए हैं, क्या आप दस्तवेच को बुनियाद बना सकते हैं नागरिक्ता का, ये एक बहुत बड़ा सवाल आप और हम हमारे लिए आज हैं, आसाम गे पूरी प्रक्रिया में एक इतिहास था, एक बुनियाद था, हम जब वहां पे काम को शुरू करने लगे, तो मानव अधिकार कार्यकरता के नाते में ने पूचा हमारे जमशेर अली जी को, जो हमारे कोडिनेटर है, कि आप लोगों ने इसको माना क्यों, मतलब इस तरह के प्रोसेस को अपनाया क्यों, तो उन्होंने कहा मैडम आप समझते नहीं है, हम लोग 20-25 साह से जेलते जेलते, फारिनर, बहारी, आप यहांके नहीं रहने वाले, जेलते, जेलते, हमने सोचा, कि अगर एक बार के लिए यह हो जाएगा, तो कम स से काम गरीब और मद्लूम बार बार टिपनी और टार्गेटिंग से बच जाए, मगर आसाम का अनुभव यह दिखाता है, आसाम का अनुभव यह सिखाता है, कि इस तरह का हत्यार एक बार प्रशासन और सरकार को आप दे देंगे, तो आप कभी इससे बच नहीं सकते, आप की सरकार हो, सवाल आप पुछिए, कि जब हमारे देश में कानुन यह कहता है, कि पैदाईशी मेरा हक है यह रहने का, तो दस्तवेज पुरावा कैसे बन सकता है, यह सवाल हमको करना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, अगर हम यह सवाल चुक के नहीं करेंगे, तो हम यह जाय में फस जाएंगे और उलजते रह जाएंगे, मनशा सरकार की और जो मानसिक्ता यह सरकार के पीछे हैं, उनकी मनशा एक ही है, कि समाज में आपस में उलजन क्रेट कर दो, मुझे लगे मैं बच जाऊंगी, मेरा समुदाय बच जाएगा, आपको लगे मैं बच जाएगा, दक्षिन भारती फस जाएगा, यह सब एक जान है हम चो पसाने की, हमें समझना चाहिए कि बुन्यादी सर्थे, नागरिक्ता के लिए, किस तरह के, हमने कहते हैं कि दस्तावेज को सफाई से मत इखटा करो, करो, हमारा जब मौका मिलता है, तो हमें दस्तावेज चोड़ कर, अभी हम भारत के बुकरा आते हैं, भारत में यह प्रोसेस कैसे शुरू को, और कब शुरू को, मैंने आपको पहले ही कहा था, 1955 में नागरिक्ता का कानून पास होता है, नागरिक्ता का कानून 87, 2004, 2004 के बाद, यह अलग-अलग क्राइटीरिया नागरिक्ता के हम देता है, 2003 में, याद रखिये कौन सी सरकार, 2003 में हमारे नागरिक्ता की यह कानून के रूल्स हैं, मतलब सांसर में यह बह्द नहीं हुई, मगर रूल्स में एक चीज लिखी गई, और रूल्स में यह लिखा गया, कि यह देश में एक National Population Register, NPR का काम शुरुआत किया जाएगा, और NPR के काम खतम होने के बाद, उसी का डेटा, NRC में, ट्रांसफर हो जाएगा, 2019 के में महिने के एलेक्शन के बाद, जुलाई अगस्ट में, गरा मंत्रा आले ने, होम मिनिस्ट्री ने, तीन-चार Notification निकाले, और उन तीन-चार Notification में से, एक Notification डाला, कि April 1, 2020 से लेकर, September 30, 2020 तक, मतलब April, May, June, July, August, September 6 महिने तक, NPR का काम देश भर में शुरू होगा, यह Notification निकल चुका है, इसका मतलब है, कि चाहे हम इसके Support में हो, या चाहे हम इसके विरोध में हो, हमें तयारी तो रखनी पड़ेगी, कि जब NPR का काम शुरू होगा, हमें क्या करना है, NPR के मुताबिक, कानून के मुताबिक, आसाम में, जब NRC के लिए लोगों को दस्तावेज देने पड़ रहे थे, तो उनको लंबी-लंबी लाइन में खड़ा होकर, नागरिक सेवा के इंदर में जाना पड़ना, बाकी भारत में ऐसा नहीं होगा, अधिकारी अपने घर आएंगे, हमारे घर आएंगे, आपके घर आएंगे, और सूची क्या नाम रिजिस्टर करना शुरू करेंगे, पूछेंगे, यहाँ पे कितने लोग रहते हैं, कब पैदाईश है, क्या है, क्या नहीं, और जैसे सेंसेस में भी अक्सर होता है, मगर 2003 के रूल में यह भी लिखा है, कि अगर आप यह हमारा नाम उसमें नहीं है, तो तीस दिन के अंदर, एक महिने के अंदर, आपको एक सूची आएगी, कि आपका नाम NPR में इंक्लूडिड नहीं है, और आपको एक चांस दिया जाएगा, वहाँ पे अपनी वगेरा दिखाने, उसके बाद NPR का लिस्ट फाइनल होगा, सवाल बुन्यादी 3-4 हैं, और बहुत गौर से आपको समझना है, कि जब यह मामला पहले तो सांसद में इसकी उपर चर्चा हुई नहीं, कि NPR किस तरीके से, और यह बार-बार मैं सांसद और प्रतिनी दिवत् कि जब सांसद में कभी बात होती है, जैसे अभी जिकर कर रहे थे भाई साथ, मेरे आने से पहले, Citizenship Amendment Bill का, कि जब आप नागरिक्ता की पूरी बुन्यादी बदलना चाह रहे हैं, और कहना चाह रहे हैं कि अगर मुसल्मान चोड़के, वाकी कोई भी लोग अफगानिस्तान पाकिस्तान या बांगलदेश से भारत में आ जाते हैं, तो उनको 6 साल के बाद नागरिक्त बनने का अधिकार हम अमेंडमेंट करके दिया जाएंगे, 2016 में अमेंडमेंट लाये थे, असफ़र रहे, अभी कोशिश उनकी है कि वो वापस लाएंगे, अगर ये सोच इसाधार करने वाली सरकार हमारे उपर राज कर रही है, तो हमें ये सवाल पूछना चाहिए उनको, कि जब NPR का जब सवाल किया जाएगा मुझसे, तो कौन से आधार पे मुझे अंदर रखा जाएगा, और कौन से आधार पे मुझे बाहर रखा जाएगा, जब तक ये क्लियर नहीं ये और जिए इक ग्रहा मंत्रा लगे नोटिफिकेशन का द्वारा ये काम नहीं हो सकता, और ये क्यों नहीं हो सकता, क्यूंकि नागरिक्ता वो ऐसा अधिकार है, जो अधिकार रखने का अधिकार है, नागरिक्ता किसी का अगर आप छीन लेते हैं, तो मुझे जीने का अर्दन का अधिकार तो foreigner होके भी मिल सकता है. मगर मेरे देश में बराबरी का दरचा, मेरे देश में समानता का दरचा, मेरे देश में हिंदू, मुसल्मान, दलिक, ब्राहून रह success, तभी मिल सकता है अगर मैं नागरिक हूं. सरकार सेकरो स्कीम शुरू करती हैं वो मनरेगा है, बच्चियों के लिए है, तालीम शिक्षन के लिए है अगर मैं इस देश की नागरिक नहीं हूँ तो मुझे स्कीम के उपर कोई अधिकार नहीं होता तो इसलिए ये बुन्यादी अधिकार है और ये अधिकार रखने या चीनने की बात अगर National Population Register के जरिये होने वाली है तो आप और हमको पूरा अधिकार ही ये सवाल करने के लिए कि कौन से अधार पे LPR में मुझे अंदर रखा जाएगा या बाहर किया जाएगा कौन से डस्ता बेज मांगे जाएंगी यार्मी में कारगिल के जंग में लड़ चुके थे उनको भी Detention Camp भेजने का काम आसाम में हुआ है जो हमारे सेना में रह रह हुए हमारे राश्च्रपती फक्रुदिन एहमाजी के पूरा परिवान एनर्सी से बाहर किया गए सुबरो तो दे का हाल देखा है जो Detention Camp के अंदर उनका इंतकाल हो गया आसाम के पहले आसाम के डेपुट्री स्पीकर के पूरा खांदार एनर्सी से बाहर तो कौन से पुरावे और कौन से दस्तावेज प्रशासन मानमे वाली है जब सेना में जंग लड़ने वाले इंसान के दी दस्तावेज आपने लही माने तो आप किसके मानने वाले हैं यह सवाल पूछना हमें बहुत जरूरी है और यही हमारे पास समय है डिसमबर, जैनुरी, फेबरी, मार्च, चार महीं हमारे पास हैं कि गली-गली से, महले-महले से, इलाकी-इलाके से हम यह मेमोरांडम जाके, हमारे प्रतिनीदी से यह सवाल करें कि हमें ये शेडी तरीके से छुपाई में ये NPR नहीं चाहिए खुल के बताईए NPR किस अधार पे होगा कौन से दस्तावेजे मांगे जाएंगे और कट ओफ डेप कौन सा होगा असाम में सही या गलत एक इतिहास था सही या गलत वहां के लोगों ने माना 25 मार्च 1971 इकतर बांगलदेश जंग के 9 मैने पहले का तारी किनी गई और वो कट ओफ डेप आसाम के लिए रखा गई बंबई के लिए कट ओफ डेप क्या होगा बंगाय के लिए कट ओफ डेप क्या होगा 1950, 1987, 2004 अभी क्या है ये बात बेबुनियादी बात बिना बहस करके आप लोगों के मन में डर और खौफ पहलाने का काम ये सरकार कर रही है और ये इसलिए हमारा आवाज उठाना संजीर्गी से शांती से आवाज उठाना बहुत ज़रूरी है मैंने कम से कम 25 वकीलों से सुप्रीम कॉर्ट से लेके गवाटी हाई कॉर्ट से लेके बंबे हाई कॉर्ट के वकीलों से जो मानव अधिकार के केस लड़ते हैं ऐसे वकीलों से मैंने बात की बताईए भाई साथ बहन जी बताईए काट ओफ डेट कौन सा होगा हमने 50 जज्मिन पड़े सुप्रीम कॉर्ट के 50 जज्मिन पड़े गवाटी हाई कॉर्ट के कौन सी बुन्याद पे NPR शुरू किया जाएगा कुछ क्लारिटी नहीं है सरकार के दिमाग में सिर्फ उनका मनशा एक है कि एक हैबत पैदा करो लोगों के दिल और दिमाग में घबराद पैदा करो और शायद हो घबराद से लोगों का वोट भी ले लो यह हुआ है आसाम में दोस्तो हैबत पैदा करके तो इसलिए हमें यह समझना ज़रूरी है मैं बार-बार कहती हूँ यह देश में वोटर रेजिस्टेशन हंडिड परसेंट नहीं हुआ सब प्रश्णिशन वोटर परसेंट नहीं हुआ वोटर रेजिस्टेशन को लेकर दी कौन से तपके को बाहर रखा जाता है गरीब तपका मैनत कश्वर कटर का अलपस यंख़ग डलिद ये तपके वन्चित हो जाते हैं अपने वोट देने के अधिकार्स जनम का रेजिस्टेशन मेरी पैदाईश बंबई में हुई पुरंदरे हॉस्पिटल में तो मेरे पास बर्थ सर्टिफिकेट है कितने लोगों के पास बर्थ सर्टिफिकेट है यूनिसेफ का अकड़ा कहता है कि सिर्फ 58 प्रतिशद हिंदुस्तानी लोगों के पास बर्थ रेजिस्टेशन के पुरावे हैं तो अगर 42 प्रतिशद लोगों के पास अगर नहीं है तो आप कौन से पुरावे मांगने वाले हैं यह में बताईए आपने आसाम में कहा था पासपोर्ट भी चलेगा आपने आसाम में कहा था गाउं 12 सेर्टिफिकेट भी चलेगा जो हमारी बहनों को बहुत काम आता जब शादियां 18 साल के पहले हो जाती है तो कोई पुरावा नहीं रहता है लग्कियों का इसलिए पंचाइट सर्टिफिकेट रखी गई ताकि पंचाइट के लोग कह सके कि हाँ यह बच्ची यही गड़ में पैदा हुई थी यह आपने एक पुरावा रखा एनरसी आसाम के लिए और बीच में आपने हटा दिया इसकी वज़़से उननीस लाख लोगों में से चार लाख हमारी बहन है जो वंचे थे बहनों के खिलाफ बंगाली हिंदू को आपने कहा जो बटवारे के बाद या बंग्रदेश वोर के बाद आया था या आई थी असाम में आपने कहा ये refugee registration certificate चलेगा refugee commitment certificate चलेगा तीन डस्तार आच थे हिंदू refugees के लिए तीनों ये list में allowed थे NRC का final list निकलने पे पूरे बंगाली हिंदू लोगों के refugee certificate को ना काब आदे तो अब इसको क्या करने वाले हो लोग में मेहनत कर रहे हैं जी रहे हैं उनके पास सब पुरावे हैं और वो refugee certificate क्यों आपने न कर रहा है ये कहते हुए कि office की back end copy हमारे पस नहीं है उस वक्त का camp दी बंद हो गया है विभाजन के बाद जो camps थे वो कागस कहां से मिलेंगे आपको वो बिचारा या वो बिचारी सुब्रोते दे या जो भी है refugee certificate बचा बचा के रखें पचास साल और आप कह रहे हैं कि हम ये दस्तावेज को मानने वाले नहीं हैं दोस्तों अगर हम आसाम का अनुभग गेराई से नहीं समझेंगे तो हमें नहीं बता चलेगा कि किस तरह की हलचल है बत लोगों के बीच में मत जाएगी अगर हम बिना सवाल पूछे हम सरकार को या अधिकार दे जाएंगे मैं बार-बार कह रहे हूं 2003 में से रूल्स बनाए गए सांसर में चर्चा नहीं हुई है कि NPR किस तरह के से होगा सवाल आपकों पूछना होगा कि NPR किस अधारपे में NPR के बाहर रहूंगी या अंदर जाऊंगी बताईए पहले खुल के बताईए उसके उपर बहस कीजिए उसके बाद ही एक काम शुरू कीजिए ये कोई तानाशाई देश नहीं है कि किसी ने हुकुम दिया और कुछ प्रक्रिया चुलो चाले हो चाले लोग तांत्रिक तरीके से इसकी उपर चर्चा होनी चाहिए चर्चा होने के बाद अगर लोगों को लगे कि हाँ अगले बाद 2020 के बाद कोई भी पैदा हो तो ठीक है 2020 या 25 के बाद अगर पैदा होता है और पची तो उनके लिए ये सब दस्तावाजिया बना लो मगर रेट्रोस्पेक्टिव आप बनाएंगे 1950 का डेट रखेंगे 87 का डेट रखेंगे 2004 का डेट रखेंगे कुछ clarity नहीं है कुछ clarity नहीं है सिर्फ एक मनशा है कि लोगों के बीच में डर और हैबत पैदा करो ताकि लोग लगे कि हम target बन गए और इसलिए अपना पूरा एक psychological warfare बना गए बंगाल में कल रिजल्ट आ गए तीन बाइपोल में सिर्फ NRC के मुद्दे पे लोगों ने हराया है ये ताकतों को ये मैं खुल के कह रही है वहाँ पे हिंदू बना मुसल्मान मामला नहीं बना बन सकता था बनाने की कोशिश की गई कहा गया कहा गया कि आपको तो हम सिचिजिजन्शिप अमेंबिन बिल लाके बचा देंगे आप फिकर ना करे आपको हम बचा देंगे प्रॉब्लम में आएगा मुसल्मान ये बोला गया बीजेपी के मुँ से बोला गया मगर बंगार में गाउ में लेने वाले लोगों ने समझ लिया कि 19 लाक लोग जो हमारे असाम से वन्चित हो गए नारसी में उसमें कोई धर्मजब नहीं है जिसके लोग बहर रखे ये समझना बहुत जरूरी है दोस्तो हम यहां से यह नहीं के चले कि तारगेट बनेगा मजलूम तारगेट बनेगा माइगरेंट लेबरर तारगेट बनेगा हर भाषियर क्योंकि नागरिक को एक उल्जनमत सरकार डाल देगी कि आप प्रूफ करो कि आपने हाँ पर पैदादे तो इसलिए हमको इसमें ये कम्यूनल ट्रैक में नहीं पढ़ना है ये बार-बार में कहती हूँ हम ये फिरका परस डायलोग में न पढ़े और इसको साथ में मिलके अलग-अलग तबके साथ में खड़े होके संजीवगी से सांशांती से कानून और रूल समझ के 10-15 सवाल थो इतना ही कहके मेरी बात मैं खतम करूंगी नागरिक्ता उन्यादी अधिकार है वो अधिकार है जो बाकी सब अधिकार हमको देता है और इसलिए हम इसको लाइकली न ले बहुत ही गंबीता से ले और हम और हमारी टीम बार-बार ऐसा कोई इलाकर नहीं है बंबी का जहांपे हम लोग गए नहीं है कोई भी बुलाता है 25 लोग हो बैरामपारा में या 50 लोग हो कुरला में या 30 लोग हो मीरा रोग में या आज की ऐसी 10-100 लोगों की जमाव हो हम जाएंगे हमारा फर्ज बनता है कि हमारे जो आसाम में वॉलिंटियर्स ने हमें तो तजुर्बा दिया है हम तो हमारे आसाम के टीम को सलाम करते हैं साथ सो लोगों ने जिस तरह वहाँ पे काम किया दस लाग से उपर लोगों को किये पॉम भरबा ऐसा गाओं और ऐसी नदी पार-पार के गाओं में हमारे लोग गए हैं साथ सो वॉलिंटियर्स और इसलिए सबसे पहले में आप लोगों को रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप में से कोई अगर हमारे टीम में जॉइन करके वॉलिंटियर्स बनना चाता है इसके लिए जबनना चाती है आप प्लीस अलग से आपका नाम डेस्क पे दे दीजिए क्योंकि हम चाहते हैं कि हर इलाके में हमारे लोग हों जो इसको लेकर घर घर में जाके कम से कम डर दूर करे और अधिकार के बारे में जाकारी दे बहुत बहुत शुक्त